Hello friends, welcome to PCS champions. Friends, यह बिहार दरोगा प्रारंभिक परीक्षा 2023 से संबंधित न्यू प्रैक्टिस वर्क बुक है जो आपके दरोगा एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें टोटल 100 महत्वपूर्ण प्रश्न है और यह इस सीरीज का सेट टू है। अभी तक आपने सेट वन नहीं देखे हैं तो उसे प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिए। तो चलिए बिना समय गंवाए सेशन स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के मूल अधिकारों का अंश नहीं है? तो इसमें से उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की सहभागिता संविधान के मूल अधिकारों का अंश नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में संघीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या किससे अधिक नहीं हो सकती है? तो भारत में संघीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बात करें संविधान के इक्यानवा नाइन्टी वनवा संविधान संशोधन अधिनियम 2003 का, तो इसके तहत केंद्र तथा राज्यों में मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या लोकसभा तथा विधानसभा में पंद्रह प्रतिशत रखी गई है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विभाग गृह मंत्रालय के अधीन नहीं है? तो इसमें से विधि कार्य गृह मंत्रालय के अधीन नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे? तो इसका संबंध भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकसठ से है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद तीन सौ इकसठ। वहीं बात करें अनुच्छेद इकहत्तर की, तो इसके तहत राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित मामले की जांच परख होती है और अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस के तहत राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की शक्ति है। और वहीं बात करें अनुच्छेद दो सौ सत्तावन की, तो इसके तहत संघ सरकार कुछ दशाओं में राज्यों पर नियंत्रण रखती है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस संविधान संशोधन के तहत मतदान के लिए आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया? तो संविधान के इकसठवां संविधान संशोधन के तहत मतदान के लिए आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और यह संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में हुआ था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे क्या कहा जाता है? तो जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे तारांकित प्रश्न कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तारांकित प्रश्न। और इस प्रश्न का उत्तर मौखिक रूप से दिया जाता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित है?
तो लोकसभा में कुल 131 सीटें अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बात करें अनुसूचित जाति की, तो अनुसूचित जाति के लिए चौरासी और अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस सीटें आरक्षित है। इसका कुल योग 131 हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, विधानसभा में धन विधेयक किसकी पूर्व अनुमति से पेश किया जाता है? तो विधानसभा में धन विधेयक को राज्यपाल के पूर्व अनुमति से पेश किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। तो उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु 35 वर्ष होनी चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। उपराष्ट्रपति या राष्ट्रपति का न्यूनतम आयु 35 वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है, मदन मोहन पुंछी आयोग किसके अध्ययन के लिए गठन किया गया था? तो मदन मोहन पुंछी आयोग केंद्र राज्य संबंधों के लिए गठित किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और यह आयोग का गठन अप्रैल 2007 में हुआ था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में से कौन सी एक शीत महासागर धारा नहीं है? तो इसमें से कुरोशियो धारा या शीत महासागरीय धारा नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। कुरोशियो धारा की बात करें तो यह प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा है। वहीं कनारी धारा की बात करें तो यह अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है। और कैलिफोर्निया धारा यह प्रशांत महासागर की ठंडी जल धारा है। और वहीं फॉकलैंड धारा यह अटलांटिक महासागर की ठंडी जल धारा है। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदियां पूर्ववर्ती नदियां हैं। एक पूर्ववर्ती जल निकास अपवाह की सही परिभाषा निम्नलिखित में से कौन सी हो सकती है? तो इसमें से पूर्ववर्ती जल निकास अपवाह की सही परिभाषा जो हिमालय श्रेणी के अस्तित्व में आने से पहले ही विद्यमान था यही हो सकती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसमें सिंधु, ब्रह्मपुत्र और सतलज नदी या हिमालय श्रेणी के अस्तित्व में आने से पहले से ही विद्यमान है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र की वनस्पति को किस नाम से जाना जाता है? तो शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र की वनस्पति को मेसोफाइट के नाम से जाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मेसोफाइट। वहीं ट्रोपोफाइट या उष्ण कटिबंधीय जलवायु वाली वनस्पति को कहा जाता है और जीरोफाइट या उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पति को कहा जाता है और क्रायोफाइट टुंड्रा एवं शीत प्रधान क्षेत्र की वनस्पति को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन स्थलरुद्ध देश नहीं है?
तो इसमें से स्थलरुद्ध देश कोलंबिया नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोलंबिया। स्थलरुद्ध देश वह देश होता है जिसका अंतर्राष्ट्रीय सीमा समुद्र से नहीं मिलती है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तो संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार छः डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह अवरोध के कारण मुड़कर टेढ़ी मेढ़ी बहने लगती है, जो कहलाता है। तो जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह अवरोध के कारण मुड़कर टेढ़ी मेढ़ी बहने लगती है, तो इसे विसर्प कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विसर्प। नेक्स्ट प्रश्न है, कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? तो कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जायद फसल का उदाहरण नहीं है? तो इसमें से जायद फसल पटसन नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। जायद फसल को मार्च में बोया जाता है और जून में काट लिया जाता है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ताप विद्युत परियोजनाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? तो इसमें दिया हुआ है कोरबा उत्तर प्रदेश, यह बिल्कुल गलत है। कोरबा यह ताप विद्युत छत्तीसगढ़ में है, वहीं रामकुंडम यह आंध्र प्रदेश में है और कवास यह गुजरात में है, तो यह सही सुमेलित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। वहीं तलचर यह उड़ीसा में है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, चंगथंगी और गंजम किस पशु की प्रमुख नस्लें हैं? तो चंगथंगी और गंजम बकरी की प्रमुख नस्लें हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, अपतानी कहाँ का मुख्य जनजातीय समूह है? तो अपतानी यह अरुणाचल प्रदेश का मुख्य जनजातीय समूह है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, वह तापमान जिसका पाठ्यांक फारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमाने पर समान होता है। तो माइनस चालीस डिग्री, चालीस डिग्री यह फारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमाने पर समान होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, लंबी दूरी के बेतार संचार के लिए किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो लंबी दूरी के लिए बेतार संचार के लिए रेडियो तरंग का उपयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रेडियो तरंग। और रेडियो तरंग का उपयोग टेलीविजन, टेलीफोन आदि के प्रसारण में किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी वस्तु का आवर्धित और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो किसी वस्तु का आवर्धित और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अवतल दर्पण। नेक्स्ट प्रश्न है, अल्फा बीटा तथा गामा की वेदन शक्ति का आरोही क्रम निम्नलिखित में से कौन है?
तो इसमें से अल्फा, बीटा तथा गामा की वेदन शक्ति का आरोही क्रम ए हो जाएगा। सबसे कम वेदन क्षमता अल्फा की होती है, उसके बाद बीटा की, और सबसे अधिक वेदन क्षमता गामा की होती है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंगदैर्ध्य कितना होता है? तो दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंगदैर्घ्य यह उनचालीस सौ एंगस्ट्रम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम तक होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है? तो लैंप की बत्ती में तेल केशिकीय घटना के कारण ऊपर उठता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चूंकि लैंप की बत्ती रुई की बनी होती है और रुई की बत्ती में बनी असंख्य केशनलियों की केशिकत्व के कारण तेल ऊपर चढ़ते रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है, पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समयावधि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो बात करें पेंडुलम की, तो पेंडुलम का आवर्तकाल यानी कि टी बराबर होता है रूट अंडर एल बटा जी। यहाँ एल पेंडुलम की लंबाई और जी पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल है। तो चंद्रमा पर जी का मान कम हो जाएगा तो यह पूरा वैल्यू का मान बढ़ जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि तांबे के तार को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो उसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यदि तांबे के तार को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो उसके प्रतिरोध चार गुना हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चूंकि बात करें प्रतिरोध की, तो प्रतिरोध यह समानुपाती होता है लंबाई के स्क्वायर का। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सी भौतिक राशि की इकाई वही है जो प्रतिबल का है? तो बात करें भौतिक राशि की, तो इसमें दाब का इकाई वही होता है जो प्रतिबल का होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक सत्रह है और द्रव्यमान छत्तीस है तो उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या है। तो किसी तत्व के न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर होता है द्रव्यमान संख्या जो दिया हुआ है छत्तीस माइनस परमाणु क्रमांक संख्या, तो इसको माइनस करने पर मिल जाएगा उन्नीस। तो इसमें न्यूक्लियनों की संख्या उन्नीस हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कण बच जाता है जब हाइड्रोजन परमाणु अपने इलेक्ट्रॉन को खो देता है? तो इसमें से एक प्रोटॉन बच जाता है जब हाइड्रोजन परमाणु अपने इलेक्ट्रॉन खो देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्योंकि हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मुद्रणालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके एलॉय है? तो मुद्रालय में प्रयुक्त टाइप धातु सीसा, एंटीमनी तथा टिन के एलॉय होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सीसा और एंटीमनी, और इसके अलावा टिन भी होता है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सीमेंट समानता किसका मिश्रण होता है? तो सीमेंट मुख्यतः कैल्शियम के सिलिकेट तथा एल्यूमिनेट यौगिकों का मिश्रण होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक में विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वाधिक होता है? तो इसमें से जल का विशिष्ट ऊष्मा मान सर्वाधिक होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बात करें जल की विशिष्ट ऊष्मा की तो इसका मान चार दशमलव एक आठ छः जूल प्रति ग्राम होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, एल्कोहल एवं जल के मिश्रण से जल को अलग किया जा सकता है। तो एल्कोहल एवं जल के मिश्रण को आसवन द्वारा अलग किया जा सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आसवन। नेक्स्ट प्रश्न है, सुक्रोज के जल अपघटन से बनता है। तो सुक्रोज के जल अपघटन से ग्लूकोज और फ्रक्टोज बनता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, पेट्रोलियम से लगी आग के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है? तो पेट्रोलियम से लगी आग के लिए फोम प्रकार का अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित का मिलान करें, कॉपर सल्फेट, पेनिसिलिन, यूरिया और मैलेथियान। तो इसमें कॉपर सल्फेट का हो जाएगा फंगस नाशी, पेनिसिलिन या प्रतिजैविक होता है, वहीं यूरिया या उर्वरक होता है जिसका उपयोग कृषि में किया जाता है, वहीं मैलेथियान या एक कीटनाशक है। तो इसका सही मिलान हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र तक कड़वाहट की संवेदना सीमित रहती है? तो मनुष्य के पिछले भाग में कड़वाहट की संवेदना होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बात करें मनुष्य की जीभ की तो इसके यहाँ पे कड़वाहट यानी कि तीखापन का भाग होता है, वहीं इसके आगे वाले भाग पे मीठा और साइड में नमकीन का भाग होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, यूरिया किसमें संश्लेषित होता है? तो यूरिया या यकृत में संश्लेषित होता है, यानी कि लीवर में संश्लेषित होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और यकृत में विटामिन के भी संश्लेषित होता है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। तो विटामिन डी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है, सॉरी विटामिन सी या मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह नींबू या नींबू, संतरा, टमाटर या इत्यादि में मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न है, दूध से दही स्कंदित करने वाला एंजाइम है। तो दूध से दही स्कंदित करने वाला एंजाइम रेनिन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रेनिन। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में किसका हृदय शिरायुक्त होता है? तो इसमें मछली यानी कि मत्स्य का हृदय शिरायुक्त होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है?
तो विसरण प्रक्रिया की बात करें तो इसके द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विसरण। नेक्स्ट प्रश्न है, गुण सूत्र किसके बनते हैं? तो बात करें गुण सूत्र की तो गुण सूत्र यह डीएनए और प्रोटीन का बनता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। यह हिस्टोन नामक प्रोटीन इसमें मिला हुआ रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कजली झील किस राज्य में स्थित है? तो कजली झील यह पंजाब राज्य में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पंजाब। नेक्स्ट प्रश्न है, जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब बना? तो जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में बना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौहत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, द्वितीय उपभोक्ता होता है। तो द्वितीयक उपभोक्ता या मांसाहारी होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मांसाहारी। वहीं प्राथमिक उपभोक्ता या शाकाहारी होता है और तृतीय उपभोक्ता या सर्वाहारी होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन आर्द्रभूमि क्षेत्र है? तो इसमें से चिल्का झील, केवलादेव उद्यान, भीतरकनिका उद्यान तथा ऊपरी गंगा यह चारों आर्द्रभूमि क्षेत्र है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। वर्तमान में भारत में कुल पचहत्तर आर्द्रभूमि क्षेत्र है, इसे ध्यान में रखिएगा। और सबसे अधिक आर्द्रभूमि क्षेत्र वाला राज्य तमिलनाडु है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, वन संरक्षण अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया? तो वन संरक्षण अधिनियम को 1980 ईस्वी में पारित किया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1980 और बाद में इसे 1988 ईस्वी में संशोधित भी किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, निष्कृष्ट मुद्रा अच्छी मुद्रा को संचालन से बाहर कर देती है, इसका संबंध है। तो निष्कृष्ट मुद्रा अच्छी मुद्रा को संचालन से बाहर कर देती है, इसका संबंध ग्रेशम का नियम से है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ग्रेशम का नियम। नेक्स्ट प्रश्न है, हृदय योजना के अंतर्गत बिहार के किस एकमात्र शहर का चयन किया गया है? तो हृदय योजना के अंतर्गत बिहार के एकमात्र शहर गया का चयन किया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बात करें हृदय योजना की तो इस योजना की शुरुआत 2015 ईस्वी में केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय द्वारा की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो बात करें नाबार्ड की तो इसका स्थापना छठी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। वहीं बात करें छठी पंचवर्षीय योजना की तो इसका अवधि 1980 से उन्नीस सौ पचासी ईस्वी तक रहा और नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को हुआ था, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, आईपीसी किस स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो आईपीसी यह मैक्सिको स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मैक्सिको।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? तो इसमें बिक्री कर और सेवा कर या अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फर्स्ट तथा सेकेंड। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन स्वराज दल के नेता नहीं थे? तो इसमें से सी राजगोपालाचारी स्वराज दल के नेता नहीं थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बात करें स्वराज दल की, तो इसका स्थापना 1923 ईस्वी में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर किए थे। नेक्स्ट प्रश्न है, किसके प्रयास से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? तो डी के कर्वे के प्रयास से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, D K Karve. Next प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। नील विद्रोह, संथाल विद्रोह, दक्कन विद्रोह और सिपाही विद्रोह। तो बात करें नील विद्रोह की, तो यह हुआ था 1860 ईस्वी में, और वहीं संथाल विद्रोह यह हुआ था अठारह सौ पचपन छप्पन ईस्वी में, और दक्कन विद्रोह यह हुआ था अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में, और सिपाही विद्रोह यह तो हुआ था अठारह सौ संतावन ईस्वी में। तो इसका सही क्रम हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, औरंगजेब की 1707 में मृत्यु के बाद मुगल सत्ता किसने संभाली थी? तो औरंगजेब की 1707 ईस्वी में मृत्यु के बाद उसके पुत्र मुअज्जम ने बहादुर शाह प्रथम के नाम से शासक संभाली थी, सॉरी शासन संभाली थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और बहादुर शाह जफर का मूल नाम मुअज्जम था, इसे ध्यान में रखिएगा, और यह औरंगजेब का पुत्र था। नेक्स्ट प्रश्न है, एक खुली प्रतियोगितात्मक परीक्षा के माध्यम से इंडियन सिविल सर्विस में भारतीयों के लिए प्रवेश को निम्नलिखित में से किसने संभव बनाया? तो इंडियन सिविल सर्विस में भारतीयों के लिए प्रवेश को संभव बनाने वाले यह थे लॉर्ड डलहौजी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, Lord Dalhousie. Bharat में सिविल सेवा का एग्जाम 1922 ईस्वी से होना प्रारंभ हो गया था, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? तो बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर चन्हुदरो था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चन्हुदरो, और, और यह वर्तमान में पाकिस्तान में है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सी रचना राजशेखर की नहीं है? तो इसमें से बाल रामायण, कर्पूर मंजारी और हरविलास यह तीनों रचना राजशेखर से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट प्रश्न है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे ईस्वी में बेलूर में किया गया था और इसके संस्थापक स्वामी विवेकानंद थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, शुंग वंश की राजधानी कहाँ थी?
तो शुंग वंश की राजधानी विदिशा में थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विदिशा। नेक्स्ट प्रश्न है, गांधी जी ने किस अधिवेशन में कहा था गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं? तो गांधी जी ने कांग्रेस के कराची अधिवेशन में कहा था गांधी मर सकता है परंतु गांधीवादी नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और यह अधिवेशन यानी कि कराची अधिवेशन 1931 ईस्वी में हुआ था और इसकी अध्यक्षता सरदार पटेल ने की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 ईस्वी में स्वामी सहजानंद सरस्वती द्वारा किया गया था, इसे ध्यान में रखिएगा। और यह लखनऊ में किया गया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न प्रश्नों का सही मिलान करें। ईस्ट इंडियन एसोसिएशन, तो ईस्ट इंडियन एसोसिएशन इसका संबंध 1866 से है। वहीं मद्रास महाजन सभा, मद्रास महाजन सभा इसका स्थापना अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। वहीं उत्तर प्रदेश किसान सभा की स्थापना उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में हुआ था और इंडियन सोसाइटी की स्थापना उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि दी थी? तो अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय और इसके अलावा राजा की भी उपाधि दी थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और बात करें बीरबल की, तो बीरबल का वास्तविक नाम महेश दास था, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, 2020 में जारी हरित पथ मोबाइल ऐप का उद्देश्य है। तो 2020 में जारी हरित पथ मोबाइल ऐप का उद्देश्य राष्ट्रीय राजमार्गों के किनारे वृक्षारोपण के संरक्षण से है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के किस राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना की शुरुआत की? तो बात करें मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना की, तो इसका शुरुआत उत्तराखंड के सरकार द्वारा किया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तराखंड। नेक्स्ट प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित ससकावा पुरस्कार 2019 किसे दिया गया? तो संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित ससकावा पुरस्कार 2019 पीके मिश्रा को दिया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पीके मिश्रा, यानी कि प्रमोद कुमार मिश्रा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास जीमेक्स 2020 का संपन्न हुआ? तो भारत और जापान के बीच जीमेक्स 2020 द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास संपन्न हुआ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसमें जे का मतलब जापान, आई का मतलब इंडिया और एम का मतलब मैरीटाइम यानी कि समुद्री और ई एक्स का मतलब एक्सरसाइज है। नेक्स्ट प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो कोविड नाइन्टीन को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य हरियाणा था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और सबसे पहले कोरोना वायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगाने वाला राज्य पंजाब था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य के डल्ले खुरसानी मिर्च को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो डल्ले खुरसानी मिर्च का जीआई टैग यह सिक्किम को दिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिक्किम। नेक्स्ट प्रश्न है, बॉलीवुड की प्रसिद्ध किस कॉस्ट्यूम डिजाइनर का अक्टूबर 2020 में निधन हो गया है? तो प्रसिद्ध कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथैया, इनका निधन अक्टूबर 2020 में हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और इन्होंने गांधी फिल्म में कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग की थी, जिसके लिए इनको ऑस्कर पुरस्कार मिला था और इन्हें उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में ऑस्कर पुरस्कार दिया गया था। और हाल ही में नाटू नाटू को भी ऑस्कर पुरस्कार दिया गया है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे 2020 का wild life photographer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो 2020 का wild life photographer of the year यह ऐश्वर्या श्रीधर को दिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न भारतीय राज्यों में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? तो इसमें सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य यह हो जाएगा मध्य प्रदेश। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। और सबसे अधिक सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला राज्य मिजोरम है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के पुरुष एकल विजेता है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के पुरुष एकल विजेता नोवाक जोकोविच है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच। और इनका संबंध सर्बिया से है, ये सर्बिया देश के खिलाड़ी है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा सूर्यधार झील किस राज्य में है? तो सूर्यधार झील यह उत्तराखंड राज्य में है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा पन्ना टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो पन्ना टाइगर रिजर्व यह मध्य प्रदेश राज्य में है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, नासा ने चंद्रमा पर पहला सेलुलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस कंपनी को चुना है? तो नासा ने चंद्रमा पर पहला सेलुलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए नोकिया को चुना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नोकिया। और नासा 2024 में चंद्रमा पर पुनः मानव भेजने के लिए आर्टेमिस मिशन शुरू किया, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर भारत ने किस देश के स्वास्थ्य और शिक्षा से जुड़े संगठनों को 41 एम्बुलेंस और 6 स्कूल बसें दान की? तो भारत ने 41 एम्बुलेंस और 6 स्कूल बसें नेपाल को दान की। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच का 50वां वार्षिक शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो विश्व आर्थिक मंच का 50वां वार्षिक शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन स्विट्जरलैंड में किया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है?
तो बिहार विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या दो है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दो। और वहीं अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या अड़तीस है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रो पैक्स टर्मिनल और रो पैक्स सेवा का उद्घाटन किस राज्य में किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रो पैक्स टर्मिनल और रो पैक्स सेवा का उद्घाटन गुजरात राज्य में किया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री हामी बकायोको बने हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष एक जून को विश्व दूध दिवस मनाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव पूंजी सूचकांक 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा? तो मानव पूंजी सूचकांक 2020 में सिंगापुर प्रथम स्थान पर रहा और इसमें भारत का स्थान एक सौ सोलहवां था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ए प्रॉमिस लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? तो ए प्रॉमिस लैंड पुस्तक के लेखक बराक ओबामा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बराक ओबामा। वहीं मिशेल ओबामा द्वारा लिखी पुस्तक है बी कॉमिंग, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के ग्यारहवें मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? तो भारत के ग्यारहवें मुख्य सूचना आयुक्त यशवर्धन सिन्हा नियुक्त हुए हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यशवर्धन सिन्हा। बात करें केंद्रीय सूचना आयोग की, तो इसका गठन 2005 ईस्वी में आरटीआई एक्ट के तहत हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों में किसका सही मिलान नहीं है? इसे सुधार लीजिएगा, यहाँ नहीं नहीं होगा। निम्नलिखित प्रश्नों में किसका सही मिलान है? तो इसमें सही मिलान यह हो जाएगा सिक्किम। सिक्किम के राज्यपाल गंगा प्रसाद है, यह सही मिलान है। वहीं बात करें मेघालय की, तो मेघालय के राज्यपाल फागू चौहान है। पहले ये बिहार के राज्यपाल थे, अब मेघालय के राज्यपाल हो गए हैं। वहीं नागालैंड की बात करें तो नागालैंड के राज्यपाल श्री ला गणेशन है और त्रिपुरा के राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला है। सॉरी, त्रिपुरा के राज्यपाल रमेश वैस है, रमेश वैस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सिक्किम के राज्यपाल गंगा प्रसाद। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व मृदा दिवस 2020 का थीम क्या था? तो विश्व मृदा दिवस 2020 का theme keep soil alive protect soil biodiversity था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और मृदा दिवस प्रत्येक वर्ष 5 दिसंबर को मनाया जाता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग हेतु भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग हेतु भारत ने भूटान के साथ समझौता किया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भूटान। नेक्स्ट प्रश्न है, वाईफाई की सुविधा प्राप्त करने वाला पाँच सौवां रेलवे स्टेशन कौन है?
तो वाईफाई की सुविधा प्राप्त करने वाला पाँच सौवां रेलवे स्टेशन यह मिदनापुर है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मिदनापुर, और यह पश्चिम बंगाल का यानी कि वेस्ट बंगाल का रेलवे स्टेशन है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया? तो भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण अठारह मई, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर। और दूसरा परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में किया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और दूसरे परमाणु परीक्षण के ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन शक्ति। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Geneva Switzerland. Next प्रश्न है, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के संघ में कौन सा देश शामिल नहीं है? तो दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के संघ यानी कि आसियान में इसमें मालदीव शामिल नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और बात करें आसियान की तो इसमें कुल दस देश शामिल है। नेक्स्ट प्रश्न है और आजकल लास्ट प्रश्न है, राधा मोहन कप निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो बात करें राधा मोहन कप की तो इसका संबंध पोलो से है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पोलो। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।